असलाम उलेकूम दिस डॉक्र वसीम, कैसे हैं आप सब ठीक है, फिट हैं आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं एक दमा फिर डाइबर्टीस को लेके आपने मेरी वीडियो देखी होंगी तो उसमें आपको पता चल गया होगा कि मैं डाइबर्टिस को लेके काफी सारी वीडियोस बना रहा हूँ कि ये शुगर का मर्ज ये होता क्यू है इसमें इंसुलीन काम करना छोड़ती है इंसुलीन रिजिस्टर्स क्या है उसको ठीक कैसे किया जाता है ये वीडियोस जब मैंने बनानी शुरू की तो रिस्पॉंस जो आया तो जो मैं एक्सपेक्ट करा था कि मुझे शायद 40 साल के 45 साल के 50 साल के ये लोग अपरोच करेंगे क्योंकि इस उमर में ही ये बिमारी जो है वो ज्यादा होती थी तो वो बिमारी जो के काफी देर से जाके होती थी अब वो बहुत जल्दी होना शुरू हो गई है तो इसलिए भी ये बहुत बड़ी वज़ा है मेरी परेशानी की क्योंकि इस बिमारी को बड़ी असानी से बगहर दवाईयों के एकसरसाइज और डाइट के थूरू ठी किया जा सकता है और वो लोग जिनकी अमरे 20 से 30 के बीच में थी वो सब मेडिसन ले रहे थे और उन में से एक सहाब आए तो मैं नाम नहीं लूँगा लेकिन एक सेंटर है जहां पर बकोल उनके शुगर का इलाज किया जाता है तो उन्होंने जो दवाईयों पर उनको डाला उसके साथ जो उनको डाइट दी है तो वो मैं आपको भी पढ़के बताऊंगा कि वो जो डाइट है वो कैसी है सुभा का नाश्टा रोटी पराठा जेतून के तेल में या कनोला में ठीक है ना साथ सालन कोई पताया नहीं सालन कितना लेना है अंडा सिर्फ सफेदी चाए दूद बगहर बालाई के ये पहला खाना हो गया नाश्टा फिर मिड मॉर्निंग के नाम से एक और खाना है एक और मील है कोई भी मौसमी फल फ्रूट भुने हुए चने दलिया पहला काब्स दूसरा भी कार्बो हाइडरेट्स तीसरा भी कार्बो हाइडरेट्स तीनो कार्बो हाइडरेट्स की सोर्सेज अगर आपने मेरी वीडियो देखी हूंगी तो यही ज्यादा कार्बोहाइडरेट्स लेना ही डाइबर्टीस की वज़ा बनती है, बिमारी की वज़ा बनती है फिर दुपेर का खाना देखने हैं, उबले वे चावल, स्टार्च, कार्बोहाइडरेट्स फिर से, सालन, कोई नहीं बताया क्या सालन, दही, आदा कप, ये भी नहीं बताया, फुल फैट, लो फैट, क्या, बस दही लेनी है या खुशक रोटी, फिर से कोई सालन और सलाट, सालेट में भी कुछ नहीं लिखा कि कौन सी सबजी लेनी है, कौन सी नहीं लेनी फिर मिड इवनिंग, ये सबसे ज़्यादा है, हैरान कुन है, चाए एक कप बगहर चीनी के, बिसकिट, शुगर फ्री बिसकिट, अब जो शुगर फ्री बिसकिट होते हैं उसमें चीनी नहीं डाली होती, लेकिन उसमें कारवाइड इड्स काफी ज़्यादा होते हैं, और खराब कॉलिटी के, बुरे कॉलिटी के फैट्स भी होते हैं उसमें, और उसके साथ साथ वो प्रॉसेस भी होता है, फिर दूसे नमबर पे है ड्राइफ रूट, अब ड्राइफ रूट में भी कुछ मैंशन नहीं है, ड्राइफ रूट मैं मानता हूं के अच्छा है नेबे होटी हुश करोटी फिर सालन्च चोटी प्लेट फिर सलाद और पिर दही अगर आप यह डाइट फॉलो up कर रहे हैं सब्सक्रिशन कर में और अगर आप यह सबने İş आपकी डाइबिटीस ठीक हो जाएगी तो यह ऐसे ही है मैं अक्सर कहता हूँ कि जैसे आप आग पे पेटरोल शेरक रहे हैं और आप एकस्पेक्ट कर रहे हैं कि आग बुझ जाएगी तो अब जहां तक हमने ये बात कर ली कि जो इलाज आज कल हो रहा है दवाईयों की थ्रू और फिर साथ साथ डॉक्टर जो डाइट बता रहे है और इसी वज़ा से ये बिमारी जल्दी से जल्दी हो रही है हम पहले देखते थे 30, 40, 40 साल की उम्रें 50 साल की उमर में होती थी अब 20 साल 25 साल 30 साल के लड़के आ रहे हैं और वो इस बिमारी के साथ जंग लड़ रहे हैं और दवाईयां भी ले रहे हैं तो मेरी डॉक्टर से ये रिक्वेस्ट है कि अगर आप ज्यादा नहीं कुछ भी कर सकतें तो कमस कम फ्रूट्स और चावल और कार्बो हैड्रेट्स की जो ज़्यादा गहर ज़रूरी इस्तिमाल है उसको आप उनको बता दें कि ये नुक्सान दें उसको कंट्रोल करें और अगर बहुत ज़्यादा बनी करतें तो एटलिस्ट कमस कम ये फ्रूट्स तो खतम कर दें क्योंकि ये फ्रुक्टोस जो है उसकी जो चीनी है वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है डाइबेटिक पेशिंट्स के लिए तो मैं उमीद करता हूँ कि ये वीडियो सिर्फ आपकी अवेरनेस के लिए थी आप तक ये बात पहुचानी थी कि डाइबेटिस जो होती क्यों है उसके उपर मैं पहले भी काम कर रहा हूँ और मैं परिशान हूँ कि यंग लड़के आ रहे हैं जिनको अपनी जिन्दगी में बाकी चीज़ों पर फोकस करना चाहिए वो गलत खाने के इंतिखाब की वज़ा से मिस गाइड होनी की वज़ा से और एकसरसाइज ना करनी की वज़ा से इस बिमारी में मुटला हो रहे हैं और काफी परिशान है और इंशालला मैं उमीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको फायदा होगा आप मेरा ये मैसेज शेयर करेंगे और अपने इर्दगर्द के लोगों को भी आगाह करेंगे कि अगर वो डाइबेटिक हैं और वो फूर्ट्स खा रहे हैं तो उनको फूर्ट्स खाने से आप रोक देंगे इसके साथ मुझे अजाज़त दे अपना बहुत ख्यार रखिएगा अल्ला हाफिस